साथियों आज जिस तरह राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापक्ता के दर्शन हो रहे हैं जैसा उत्सव भारत में हैं वैसा ही अनेक देशों में है आज अयोज्धा का ये उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की ये प्रतिष्ठा वसुद्हेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज अयोध्या में केवल स्री राम के विग्रह रूप की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई है ये श्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्क्रिति के प्रति अटूट भी स्वाज की भी प्राण प्रतिष्ठा है ये साक्षात मानिविय मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्राण प्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन को सुके जाए ये संकल्प हम सदियों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है ये मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है ये भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिख दर्शन का मंदिर है ये राम के रूप में राष्ट चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है, राम भारत का प्रताब है, राम प्रभा है, राम प्रभाव है, राम नेती भी है, राम नीती भी है, राम नित्यता भी है, राम निरंतरता भी है, राम विवु है, विशद है, राम व्यापक है, विश्व है, विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताद्यों तकी नहीं होता है उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी नहीं कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागवा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य परपतिष्ठीत हुए यानी हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर